Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel. Friends, ये है मेरे सारे Jade Plant के बोनसाई, जिनको मैं बोनसाई डेवलप करने में लगी हूँ। तो फ्रेंड्स, आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, ये एक लक्की प्लांट है, Jade Plant. इसको Crassula प्लांट भी बोलते हैं, लेकिन ये Crassula की पत्तियाँ थोड़ी बड़ी होती हैं फ्रेंड्स और मोटी होती हैं। और ये है jade plant, mini jade plant. ये भी बहुत लकी प्लांट है हमारे लिए, शुभ प्लांट है, इसको घर में ज़रूर लगाना चाहिए। और फ्रेंड्स, ये इतना इजी टू ग्रो है कि जो नई नई गार्डनिंग शुरू करना चाहते हैं इस प्लांट से करें तो बहुत जल्दी ग्रो होगा ये प्लांट। और गार्डनिंग के शौकीन जो हैं उनके सबके पास Jade Plant तो मिलेगा ही। मैं भी एक प्लांट लाई थी, उसी से मैंने इतने सारे प्लांट ग्रो किए हैं। और अभी देखिए, मैंने छोटे छोटे पॉट में, सेलो पॉट में ये लगाए हुए हैं, ये देखिए। और ये Jade Plant की, Jade Plant का मैं बोनसाई कर रही हूँ और ये हो भी गए हैं काफ़ी। मेरे पास छः सात आठ प्लांट हैं जो कि मैं बोनसाई बना रही हूँ। कटिंग से ही मैंने ग्रो की थी और देखिए अभी ये बिल्कुल डेवलप हो चुके हैं। आप ये Jade Plant एक ऐसा प्लांट है, आप इसको कुछ भी शेप दे सकते हैं। और ये बोनसाई बनाने में तो बहुत ही नंबर वन प्लांट है, इसको आप बोनसाई बहुत जल्दी डेवलप कर सकते हैं। मैंने इस बास्केट में भी, ये हैंगिंग बास्केट है, इसमें भी मैंने लगा दिया था और इसमें भी छोटी कटिंग लगाई थी देखिए, और ये भी इतनी ग्रो हो गई है बिल्कुल, ये भी एक शेप ले चुका है पेड़ की तरह। और जो इसकी लेगी लेगी ब्रांचेज हैं उनको मैं कट कर दूंगी। इतने सारे पॉट में मैंने लगाए हुए फ्रेंड्स, ये बहुत ही इजी टू ग्रो है, इसको ज़रूर लगाना चाहिए घर में। और फ्रेंड्स, इसकी लोकेशन की बात करूं तो फ्रेंड्स, ये कहते हैं कि ये इंडोर प्लांट है, लेकिन नहीं, ये इंडोर प्लांट नहीं है, ये आउटडोर प्लांट ही है। इंडोर आप इसको एक दो दिन के लिए रख सकते हैं, दो चार दिन के लिए, लेकिन अगर परमानेंट रखेंगे तो ये ग्रो नहीं होगा, इसकी पीली पत्तियां हो करके सारी झड़ जाएंगी। इसलिए इसको आउटडोर ही रखें। और इसको धूप बहुत पसंद है, सनलाइट में इसको रखिए। जितना सनलाइट में इसको रखेंगे इतना ही ये सुंदर बनेगा और बुशी बुशी बनेगा। इसकी पत्तियां भी कलर बहुत ग्रीन होगा। हाँ, मई जून में आप इसको ज़रूर शेडी एरिया में रख सकते हैं, लेकिन रखिए इसको बाहर ही। तो अभी देखिए मेरा इतना लंबा हो गया, इसको भी मैं अब कट करूँगी। कट करके इसको भी मैं शेप दे दूँगी और बाद में इसको दूसरे पॉट में शिफ्ट कर दूँगी। अभी ये थोड़ा गहरा वाला पॉट है थोड़ा, तो इसमें से निकाल के इसको भी मैं शैलो पॉट में लगाऊंगी, क्योंकि बोनसाई के लिए थोड़ा चौड़ा वाला पॉट ही चाहिए जो कम गहरा हो, उसी में बोनसाई डेवलप होता है बहुत अच्छा और दिखता है अच्छी तरह। वो एक पेड़ की तरह की शेप ले लेता है। कुछ भी आप दे सकते हैं वैसे तो इसको शेप, बस वायर से इसको बांधना होता है, जिस इसकी सॉफ्ट होती हैं ये टहनी, जैसे भी शेप देंगे ये वही शेप ले लेंगी।
अब ये देखिए फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स इसकी सॉइल तो आपको वेल ड्रेन सॉइल रखनी है इसकी। ये देखिए मेरी सॉइल बिल्कुल भुरभुरी, इसमें सैंड रखना है ज़्यादा, फिफ्टी परसेंट अगर सैंड रखेंगे तो एक एक भाग सैंड, एक भाग इसमें कंपोस्ट और एक भाग इसमें गार्डन सॉइल और फिफ्टी परसेंट इसमें सैंड। और नीम खली मिला सकते हैं क्योंकि फंगस ना लगे। तो वैसे तो इस पर लगती नहीं है कुछ भी, ये बहुत ही रफ एंड टफ प्लांट है। और बीच में से इसको ऐसे पिंच करते रहिए, दो दो पत्तियाँ ऊपर से, जहाँ से आप पिंच करेंगे वहाँ से दो तीन ब्रांच निकल आएंगी। तो और मेरे बालकनी में तो बहुत ज़्यादा धूप है तो इसलिए ये बहुत जल्दी ग्रो होता है। ये देखिए मैं चलते चलते भी किसी पॉट में कटिंग लगा देती हूँ तो वो भी ग्रो हो जाती है। अभी देखिए मैंने छोटे से पॉट में बिल्कुल मिट्टी इसकी सूखी है, बिल्कुल बहुत ही कम पानी देती हूँ मैं इनको। अगर आप पानी ज़्यादा देंगे तो इसकी पत्तियाँ पीली हो जाएंगी और झड़ जाएंगी। और मैं जो इसमें सीक्रेट देती हूँ, ये सी सीक्रेट फ्रेंड्स, ये सीवीड के ग्रैनुअल्स हैं, ये मैं इसमें देती हूँ। ये ऑर्गेनिक है, ये नुकसान नहीं देंगे, देंगे देने से। मैं तो ऐसे भी इसमें डाल देती हूँ, चारों तरफ प्लांट में पॉट में डाल देती हूँ इसके, और फिर पानी दे दो। वो भी इजी है करना, और पानी में डाइल्यूट करके भी आप दे सकते हैं, पत्तियों पे स्प्रे कर सकते हैं। पत्तियाँ एकदम से ग्रीन होंगी, बहुत ही चमकदार पत्तियाँ हो जाती हैं। अभी मैं डाल <laughs> डाल रही थी लेकिन निकली नहीं, अभी मैं हाथ से निकाल के फिर इसमें डाल के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये इस कलर की हैं और इफ़को का है, ये बहुत ही अच्छा है सीवीड। ये तो मैं सारे प्लांट्स में देती हूँ, ऐसे भी डाल देती हूँ और पानी में डाइल्यूट करके ज़्यादा डालती हूँ, स्प्रे करती हूँ पानी में डाइल्यूट करके। और रूट्स में के आसपास तो आप डाल ही सकते हैं। ये हर प्लांट्स के लिए बहुत ही ज़रूरी है और मैं देती हूँ। और बोगनविला में मैंने दिया तो इससे इतनी फ्लावरिंग शुरू हुई कि बहुत ज़्यादा है। अभी भी मेरे प्लांट्स में फ्लावरिंग दोबारा आ रही है तो मैं यही देती, पंद्रह बीस दिन में मैं ये इसको डाइल्यूट करके देती रहती हूँ, स्प्रे भी करती हूँ। इसी से मेरे प्लांट इतने ग्रीनी ग्रीनी और बुशी हो रहे हैं फ्रेंड्स। अब मैं ये पानी में डाइल्यूट करके भी मैं इसमें, ये मैंने पानी में डाइल्यूट करके यही ग्रैनुअल्स रखे थे सीवीड के, और मैं इसमें स्प्रे भी कर दूंगी। और बस मैं ज़्यादा पानी नहीं देती इस प्लांट में, बस ऐसे स्प्रे करूँगी, थोड़ा थोड़ा जड़ों में करूँगी और बस इसी से ही ये इतना बुशी बुशी अब देखने में बहुत सुंदर प्लांट है फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर है। और इसमें पेस्ट तो नहीं लगता जैसा मैंने बताया, लेकिन हाँ इसमें कभी-कभी मिलीबग लग जाता है, इसलिए इसको ना हिबिस्कस प्लांट से दूर रखिए, क्योंकि अगर उसमें लगी तो इसमें बहुत जल्दी आ जाएगी अगर उसके पास रखा होगा तो। तो मिलीबग का अटैक इस पर हो जाता है कभी, लेकिन मेरे यहाँ तो अभी कुछ भी पेस्ट नहीं इसमें अब तक लगा, बिल्कुल ठीक है।
और फ्रेंड्स, ये अपने घर में ज़रूर लगाना इसको। ये प्लांट सबके लिए लकी प्लांट है। इसको घर में लगाने से तो शुभता आती है, लकी। आप लगा कर देखिए एक बार इस प्लांट को, कितनी शुभता आती है घर में। और फ्रेंड्स, ये देखिए कितने सुंदर छोटे छोटे पॉट में कितने सुंदर लग रहे हैं ये। तो मेरे पास तो बहुत सारे Jade Plant हैं और मैं गिफ्ट भी करती हूँ ये प्लांट अपने रिश्तेदार में, दोस्तों को मैं दे देती हूँ, कोई आता है तो। ये देखिए इधर कितने ग्रीन, कितने ग्रीन है फ्रेंड्स, ये देखिए सारे चारों तरफ यही दिखेंगे मेरी बालकनी में, ये देखिए। और ये तो मैंने कॉर्नर पे बालकनी में रखे हुए हैं और नीचे तक भी लटक गए हैं कोई कोई तो। और एक मैं टोपियारी भी बनाने की तैयारी में हूँ, वो भी कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों, और thank you दोस्तों।